नमस्कार मैं आपका टॉप रिपोर्टर में सौगत करता हूँ इस वीडियो में मुझे आप सभी स्टूडेंट के साथ एक इंफोमेशन शेयर करनी है MCI Medical Council of India के अगेंस एक केस रिजिटर होकर आया है और उसे के बारे मैं आप सभी स्टूडेंट के साथ ये नियू शेयर करना चाता हूँ अब ये किस के बारे में हैं, किस ने किया है और कौन से बेसिस में हुआ है वह मैं इस वीडियो में आपको बता दूँगा तो चलिए देखतें ये आर्टिकल में क्या डिटेल दिया हुआ है यानि कुछ रूल्स और रिजुट प्रोग्रामिंग में जो अभी तक MCI ने इंप्लिमेंट नहीं किया है यह जो रूलस और रिगुलिशन है इसे कब से इंप्लिमेंट हो जाना चाहिए था लेकिन अभी तक नहीं हुआ है और यहाँ पर क्या हुआ है कि एक नोटिस औरिटे को भीज दिया गया है दिल्ली के हाई कोट में अब यह केस होने वाला है तो यहाँ पर आगे क्या लिखा है तो यहाँ पर यह कहना है कि 1997 से अभी तक एक भी चेंज नहीं हुआ है अडर ग्रेजुएट M.B.B.S के प्रोग्रामिंग में और दुसरी जितने भी कंट्रीजें उनमें सभी में नए अपडेट्स आ गया है नए टेक्नलोजी यूज हो रहे हैं और जो आटडेट्स चीज़ें उसे निकाल दिया गया है लेकिन इंडिया में 1997 से यहाँ पर आल्मॉस 22-23 एर से कोई भी चेंज नहीं हुआ है और उसे के बारह में यह केस हुआ है तो केस में बेसिकली यह हुआ है कि MCI के अगेंस की MCI नए रूलस और रेगुलेशन इंप्लिमेंट नहीं कर रहा है इसके वज़े से इंडिया का जो हेल्थ के सिस्टम है वह काफी पूर हो गई है और उसके बारह में यह डीटेल यहाँ पर दिया गया है अगर आप चेक करना चाहते हैं तो यह डीटेल जो है आपको यह वेबसाइट पर मिल जाएगा medicaldialogs.in और यहाँ पर आप पूरी डीटेल्स चेक कर सकते हैं हम यह वीडियो यहीं समख कते हैं अगर आपके यह वीडियो अच्छा लगा हो आप ऐसे वीडियो और देखना चाहते हैं तो नीचे जो लाइक का बटन है जो सब्सक्राइब का बटन है साथी नोटिफिकर चुना बेल है उन्हें दवाना ना भूलिये धन्यवाद